हे स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी घर पर होंगे और सुरक्षित होंगे। देखिए, अगर आप घर पर हैं तो आपकी पढ़ाई बिल्कुल भी नहीं रुकनी चाहिए और जो बच्चे ट्वेल्थ क्लास में आ गए हैं तो उनकी पढ़ाई भी बिल्कुल बहुत ज़रूरी है। मेरा नाम स्टूडेंट्स Priya Sharma है और मैं आपको chemistry पढ़ाऊंगी। आज मैं स्टार्ट कर रही हूँ क्लास ट्वेल्थ का पूरा स्टार्ट करूँगी मैं, और क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर फर्स्ट यानी solid state से मैं आज से स्टार्ट करूँगी। तो आप बने रहिएगा और साथ में आप कॉपी और पेन लेकर ही मेरी वीडियोस देखिएगा। आज जो हम टॉपिक कवर करेंगे, पहला टॉपिक हम कवर करेंगे what is solid, यानी सॉलिड होता क्या है। बेसिकली आप सब जानते होंगे कि सॉलिड क्या होता है, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर लेवल ज़ीरो से स्टार्ट करूँगी। दूसरा टॉपिक हम पढ़ेंगे टाइप ऑफ सॉलिड, यानी सॉलिड कितने प्रकार के होते हैं। थर्ड टॉपिक हम पढ़ेंगे crystalline solid. Crystalline solid किसे कहते हैं, इनकी शेप कैसी होती है, इनके क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, इनके क्या एग्जाम्पल्स हैं, हम सभी चीज़ें जो हैं आज डिटेल में पढ़ेंगे। फोर्थ टॉपिक हम कवर करेंगे amorphous solid, यानी amorphous solid कहते किसे हैं, इसके स्ट्रक्चर्स कैसे कैसे होते हैं, इनके एग्जाम्पल्स क्या हैं, इनकी प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, ये सब हम आज डिटेल में पढ़ने वाले हैं। चलिए फिर हम स्टार्ट करते हैं। हम पढ़ेंगे पहला टॉपिक what is solid. देखिए, जो सॉलिड है वो एक केमिकल सब्सटेंस है जिसकी डेफिनेट शेप होती है, वॉल्यूम भी होता है जिसका वॉल्यूम मतलब आयतन, जो एकदम रिजिड होते हैं, जिन्हें आप इजीली फ्लेक्सिबल तरीके से नहीं मॉडरेट कर सकते। सेकेंडली, वो हाई डेंसिटी वाले होते हैं, मतलब उनकी जो घनत्वता होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी इसकी कि आप सॉलिड को इजीली कंप्रेस नहीं कर सकते, इसकी कंप्रेसिबिलिटी बहुत ही कम है, क्योंकि इसके अंदर ये आपस में स्ट्रॉन्ग इंटर पार्टिकल फोर्स के थ्रू जो है जुड़े हुए होते हैं और ये आपस में बहुत ही क्लोजली पैक्ड होते हैं, मतलब बहुत टाइटली इनके मॉलिक्यूल्स आपस में जुड़े हुए होते हैं by the strong inter particle forces. तो इसलिए जो इनकी कंप्रेसिबिलिटी होती है वो भी कम होती है, इनकी डेंसिटी भी बहुत हाई होती है, ये बहुत रिजिड होते हैं। देखिए रिजिड कैसे है, क्योंकि अगर कोई चीज़ आपस में बहुत मजबूती से जुड़ी होगी तो वो रिजिड तो होगी ही, तो उनका वॉल्यूम भी होता है और इसी वजह से उनका डेफिनेट शेप होता है। Then अब हम पूछें कि what is solid, तो सॉलिड क्या है? Solids are the chemical substances which are characterized by defined shape and volume, rigidity, high density, low compressibility, and the constituent particles of solid are closely packed and held together by strong interparticle forces. तो ये हो गई एक परफेक्ट डेफिनेशन सॉलिड की। अब बात करते हैं टाइप ऑफ सॉलिड, कि सॉलिड के कितने टाइप होते हैं, सॉलिड के कितने प्रकार होते हैं। मेनली हम यहाँ पर दो टाइप में इसे डिवाइड कर रहे हैं। पहला टाइप है क्रिस्टलाइन सॉलिड्स, सेकंड है amorphous solid.
आप अपनी नोटबुक में एक क्वेश्चन ये लिख लीजिए कि what is the difference between crystalline solid and amorphous solid, क्योंकि बोर्ड में ये क्वेश्चन ज़रूर आ जाता है, कभी कभार एक नंबर में और कभी कभार दो नंबर में। तो आपको इसे अपनी नोटबुक में बिल्कुल नोट कर कर रखना है और इसे टिक मार्क कर लीजिएगा। तो अगर अब मैं बात करूँ कि cristalline solid और amorphous solid किसे कहते हैं, तो सबसे पहले मैं आपको इनके स्ट्रक्चर दिखा देती हूँ, उसके बाद आप इसे अच्छी तरीके से समझ पाएंगे। देखिए cristalline solid, पहला हम देखते हैं cristalline solid का स्ट्रक्चर। इसके अंदर जो पार्टिकल्स हैं, जो मॉलिक्यूल्स हैं, वो आपस में एकदम रेगुलर अरेंजमेंट से जुड़े हुए हैं। मतलब जो इनकी संरचना है वो एकदम एक समान है, इनका एक पैटर्न बन रहा है। आप इसे आराम से देख सकते हैं। देखिए कितना मतलब रेगुलर इसके अंदर पैटर्न जनरेट हो रहा है। वहीं अगर मैं बात करूं एमोर्फस का, तो उसके अंदर कोई भी रेगुलर पैटर्न नहीं है। अब हम इसकी डिटेल में क्रिस्टलाइन और एमोर्फस के बारे में पढ़ेंगे और अब आप अच्छे तरीके से इसको समझ पाएंगे। Third topic, crystalline solid. The solid have definite and regular arrangement of the constituent particles in space. हमने डायग्राम में, इसके स्ट्रक्चर में हमने देखा था कि जो cristalline solid थे उनके पार्टिकल्स का एक पैटर्न था, वो रेगुलर अरेंजमेंट के थ्रू आपस में जुड़े हुए थे और इनका एक डेफिनेट पैटर्न था। तो सबसे पहला तो यही डेफिनेशन cristalline solid की बनती है। दूसरा पॉइंट आता है कि जो ये सॉलिड होते हैं ये ट्रू सॉलिड होते हैं, ये शूडो सॉलिड नहीं होते हैं। अब ट्रू सॉलिड का मतलब क्या होता है? देखिए ट्रू सॉलिड का मतलब होता है कि ऐसे सॉलिड्स जिनमें प्योरली सॉलिड की ही प्रॉपर्टी हो, मतलब वो सॉलिड की प्रॉपर्टी को एक्सीड ना करें, उनसे बाहर ये ना जाएं। क्योंकि हम आगे पढ़ेंगे शूडो सॉलिड, तो शूडो सॉलिड जब मैं आपको बताऊंगी तो उस टाइम आपको ट्रू सॉलिड अपने आप समझ में आएगा। फोर्थ टॉपिक हम पढ़ते हैं amorphous solid. तो amorphous solid वो सॉलिड होते हैं जिनका कि कोई भी रेगुलर अरेंजमेंट नहीं होता है। इनके पार्टिकल्स आपस में किसी भी पैटर्न के थ्रू या रेगुलर अरेंजमेंट के थ्रू नहीं जुड़े हुए होते हैं। आपने इनका स्ट्रक्चर देखा था। देखिए एमोर्फस में, amorphous solid में कोई भी रेगुलर पैटर्न नहीं है इन पार्टिकल्स के बीच में। आप देख सकते हैं कोई भी रेगुलर अरेंजमेंट नहीं है। सेकंड प्रॉपर्टी amorphous solid की है कि ये जो होते हैं ये सुपर कूल्ड लिक्विड होते हैं, या फिर हम इन्हें बोल सकते हैं शूडो सॉलिड्स। मैंने आपको cristalline solid में बताया था कि cristalline solid क्या होते हैं, ट्रू सॉलिड, और amorphous solid क्या होते हैं, शूडो सॉलिड। तो देखिए शूडो सॉलिड या फिर सुपर कूल्ड लिक्विड का मतलब क्या होता है कि ऐसे सॉलिड जो लिक्विड की तरह रिसेंबल होते हैं या उनमें कुछ प्रॉपर्टीज़ लिक्विड की तरह होती है। amorphous solid जो होते हैं वो रूम टेम्परेचर पर फ्लो करते हैं, उनमें गति करने की प्रॉपर्टी होती है, वो धीरे-धीरे फ्लो करते हैं। और हालांकि हमें दिखाई नहीं देता है क्योंकि जो ग्लास है, amorphous solid का एक एग्जाम्पल है ग्लास, तो ग्लास जो है वो सुपर कूल्ड लिक्विड है और शूडो सॉलिड है, तो वो भी रूम टेम्परेचर पर फ्लो करता है, लेकिन उनकी गति, उनका जो मोशन है बहुत ही धीरे होता है जो कि विजिबल नहीं होता है। तो इसलिए amorphous solid को हम बोलते हैं शूडो सॉलिड, क्योंकि इनमें प्रॉपर्टी होती है थोड़ी बहुत लिक्विड की। और Crystalline solid प्योरली सॉलिड होते हैं, उनमें कोई भी लिक्विड की या किसी और मैटर की प्रॉपर्टी नहीं होती। हमने Crystalline solid और amorphous solid के बारे में उनकी बेसिक डेफिनेशंस हमने जान ली हैं। और अब हम बोर्ड का सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन कि what is the difference between crystalline solid and amorphous solid के बारे में चर्चा करेंगे। तो अब हम जानेंगे इनके बीच के डिफरेंसेस और साथ ही इसके अंदर बहुत सारी इसकी प्रॉपर्टीज़ भी डिस्कस करेंगे। तो देखिए, हमने पहला जो प्रॉपर्टी डिस्कस किया था कि जो Crystalline solid होते हैं उनके कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स आपस में एक पैटर्न के थ्रू, एक रेगुलर अरेंजमेंट के थ्रू आपस में जुड़े हुए होते हैं, जबकि जो एमोर्फस होता है Solid, amorphous solid, वो आपस में बिल्कुल भी उनका कोई पैटर्न नहीं होता या फिर वो इर्रेगुलर अरेंजमेंट के थ्रू जुड़ा हुआ होता है। सेकंड हमने प्रॉपर्टी डिस्कस की थी कि जो Crystalline solid होता है वो क्या होता है, ट्रू सॉलिड। वो एकदम उनकी प्रॉपर्टीज़ कैसी होती है, एकदम ट्रू सॉलिड की तरह। जबकि जो amorphous solid होता है वो होता है शूडो सॉलिड, या हम कह सकते हैं सुपर कूल्ड लिक्विड। उनकी जो प्रॉपर्टी है, उनकी कुछ प्रॉपर्टी लिक्विड की तरह रिसेंबल करती है, यानी कि वो रूम टेम्परेचर पर फ्लो करते हैं। हालांकि जो ये फ्लो है बहुत धीरे होता है, हमें विजिबल नहीं होता। अब हम बात करते हैं थर्ड डिफरेंस की। थर्ड डिफरेंस है कि Crystalline solid जो होते हैं उनमें जो अरेंजमेंट होता है, अरेंजमेंट ऑर्डर बहुत ही लंबा होता है। मीन्स कि these have long order arrangement of the particles, इनकी बहुत लंबी लंबी अरेंजमेंट्स होती हैं। जबकि जो amorphous solid होता है, इनका जो अरेंजमेंट होता है या फिर ऑर्डर अरेंजमेंट होता है पार्टिकल्स का, वो बहुत छोटा होता है। Means these have short order arrangements of the particles. Fourth जो डिफरेंस है बहुत ही इम्पॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, क्योंकि बोर्ड में इसके थ्रू एक क्वेश्चन तो आ ही जाता है। जो क्वेश्चन बनता है वो बनता है what is anisotropy define, और जो सेकंड टाइप से इसे क्वेश्चन पूछ सकता है वो पूछ सकता है कि क्रिस्टलाइन जो होते हैं सॉलिड वो एनिसोट्रोपिक नेचर के क्यों होते हैं। तो हम पढ़ते हैं fourth difference.
तो फोर्थ डिफरेंस है कि these are anisotropic in nature. Crystalline जो सॉलिड हैं वो एनिसोट्रोपिक होते हैं नेचर वाइज। एनिसोट्रोपिक का मतलब होता है असमान सभी दिशा में, मतलब कि उनकी जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ है cristalline solid की वो डिफरेंट डायरेक्शन में डिफरेंट डिफरेंट होंगी। जैसे ही उनकी दिशा चेंज होगी वैसे ही उनकी फिजिकल प्रॉपर्टी भी चेंज हो जाएगी। जबकि अगर मैं बात करूँ amorphous solid की तो वो होते हैं आइसोट्रॉपिक। देखिए आइसो का मतलब होता है एक समान, मतलब कि जो amorphous solid की प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो सभी दिशाओं में एक समान होती हैं। तो ये जो फोर्थ पॉइंट था बहुत इंपॉर्टेंट था, तो इसे आप बिल्कुल नोट डाउन कर लीजिएगा। अब हम बात करते हैं फिफ्थ डिफरेंस की। फिफ्थ डिफरेंस है कि जो cristalline solid होते हैं उनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ही शार्प होता है। उनका मेल्टिंग पॉइंट शार्प क्यों होता है, अब हम इसके बारे में जानेंगे। देखिए क्रिस्टलाइन जो सॉलिड होता है उनका अरेंजमेंट कैसा होता है, एकदम रेगुलर। वो एकदम पैटर्न के थ्रू जो है आपस में जुड़े हुए होते हैं। उनका जो पैटर्न होता है वो डेफिनेट होता है। तो वैसे सॉलिड जिनका पैटर्न एकदम डेफिनेट होता है उनका मेल्टिंग पॉइंट भी क्या होता है, एकदम शार्प, मतलब उनका मेल्टिंग पॉइंट एकदम डिसाइडेड होता है।
फॉर एग्जाम्पल हम बात करते हैं कि जो cristalline solid होता है उसका एग्जाम्पल होता है टेबल सॉल्ट यानी सॉलिड NaCl। तो सॉलिड NaCl का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो 801 होता है, यानी 801 डिग्री सेल्सियस।
तो ये मेल्टिंग पॉइंट कैसा हुआ, एकदम शार्प मेल्टिंग पॉइंट, एकदम डिसाइडेड। अगर वहीं मैं दूसरी तरफ बात करूं amorphous solid की, तो उनकी जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो एक रेंज वाइज होता है, मतलब they melt over a certain range of temperature. उनका कोई फिक्स या शार्प मेल्टिंग पॉइंट नहीं होता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं ग्लास की, तो ग्लास क्या है, amorphous solid. तो उसकी जो मेल्टिंग रेंज है या मेल्टिंग पॉइंट है वो है between 1400 degree Celsius to 1600 degree Celsius, यानी 1400 डिग्री सेल्सियस से लेकर 1600 डिग्री सेल्सियस के बीच में वो किसी भी पॉइंट पर मेल्ट हो सकता है। वो एकदम डिसाइडेड नहीं है, वो एकदम शार्प नहीं है। तो फिफ्थ डिफरेंस I hope आपको अच्छी तरीके से समझ आ गया होगा। तो अब मैं बात करती हूँ सिक्स्थ डिफरेंस की। जो सिक्स्थ डिफरेंस है वो ये है कि जो cristalline solid होते हैं जब हम उन्हें कट करते हैं तो उनका क्लीवेज कैसा आता है, एकदम क्लीन। हम किसी भी डायरेक्शन से उन्हें कट कर लें उनका जो क्लीवेज है एकदम क्लीन आएगा। Means they undergo a clean cleavage when they cut. हम इन्हें एक स्ट्रक्चर की हेल्प से समझते हैं। तो देखिए स्ट्रक्चर की तरफ। देखिए मैंने यहाँ पर cristalline solid का एक पैटर्न जनरेट किया है। अब आप इस पैटर्न को देखिए, ये एकदम रेगुलर है, इनका जो पैटर्न है वो रेगुलर पैटर्न है। तो जब भी हम सॉलिड के किसी रेगुलर पैटर्न को कट करते हैं तो उसका क्लीवेज कैसा आता है, एकदम क्लीन। मीन्स कि ये सेम पैटर्न पे कटते हैं। आप देख लीजिए मैंने इसे हॉरिजेंटली और वर्टिकली दोनों तरफ से इसे कट किया हुआ है और इनके पैटर्न एकदम सेम है, यानी इनका जो पैटर्न है, इनका जो कट है एकदम क्लीन है, इनका क्लीवेज एकदम क्लीन है।
वहीं अगर मैं amorphous solid की बात करूं तो इनका जब हम इन्हें कट करते हैं तो जो क्लीवेज आता है वो एकदम इर्रेगुलर आता है, मतलब कि क्लीन क्लीवेज नहीं आता है। इसे भी हम एक डायग्राम की हेल्प से, स्ट्रक्चर की हेल्प से समझेंगे। देखिए amorphous solid का मैंने एक इर्रेगुलर पैटर्न जनरेट किया है। अब इधर देखिए आप, इसे जब आप कट करेंगे किसी भी डायरेक्शन से, चाहे वो हॉरिजॉन्टली हो, वर्टिकली हो या फिर डायगनली हो, आप किसी भी डायरेक्शन से इसे कट करिए, ये बिल्कुल इनका पैटर्न एक जैसा नहीं आएगा। आप देख सकते हैं ये इर्रेगुलर पैटर्न के थ्रू जो है कट हो रहे हैं, इनका क्लीवेज जो है क्लियर नहीं है। तो इसी तरीके से जितने भी amorphous solid हैं, फॉर एग्जांपल ग्लास, तो उनका जो पैटर्न होता है जब हम उन्हें कट करते हैं तो उनका जो क्लीवेज है वो क्लियर नहीं होता है। तो हमने यहाँ पर इनकी छह डिफरेंसेस हमने कवर किए हैं बिटवीन cristalline solid और amorphous solid. तो देखिए अब हम इसके एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। cristalline solid का जो एग्जाम्पल है, सबसे फेमस एग्जाम्पल वो है सॉलिड NaCl यानी टेबल सॉल्ट। और अगर मैं वही बात करूँ amorphous solid की तो इसका जो मेन एग्जाम्पल है वो है ग्लास। मैंने आपको मेल्टिंग पॉइंट भी बताया था NaCl का, जो कि क्या होता है 801 डिग्री सेल्सियस, एकदम शार्प। वहीं अगर मैं बात करूं ग्लास का, तो ग्लास जो है सुपर कूल्ड लिक्विड होता है, यानी शूडो लिक्विड होता है। और शूडो लिक्विड क्या होता है, जो कि रूम टेम्परेचर पर फ्लो करता है, यानी जो ग्लास है वो फ्लो करता है। और ये सच है एकदम, लेकिन हमें दिखाई नहीं देता है क्योंकि जो इनका फ्लो ऑफ मोशन है वो बहुत ही धीरे-धीरे होता है, यानी ये रूम टेम्परेचर पे बहुत धीरे-धीरे फ्लो करते हैं। और इनका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, इनकी एक रेंज होती है मेल्टिंग पॉइंट की, जो कि 1400 डिग्री सेल्सियस टू 1600 डिग्री सेल्सियस के बीच में होती है। तो देखिए मैंने आपको बताया था इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या बनते हैं इसमें से कि what is the difference between crystalline solid and amorphous solid, and second one is what is anisotropy define, या फिर इसे ऐसे पूछ सकता है कि cristalline solid जो होते हैं उनका एनिसोट्रोपिक नेचर क्यों होता है। तो ये चीज़ें आज हमने कवर की हैं। हम नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे type of crystalline solid. Crystalline solid के टाइप मैं आपको एक बार बता देती हूँ, ये चार टाइप के होते हैं। पहला टाइप होता है molecular crystalline solid, second type होता है ionic crystalline solid, third type होता है metallic crystalline solid and fourth type होता है कोवलेंट cristalline solid, या फिर हम इसे कह सकते हैं नेटवर्क क्रिस्टलाइन सॉलिड्स। तो अब हम इनके बारे में नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। अगर आपको इस लेक्चर में कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप कमेंट सेक्शन पे जाकर पूछ सकते हैं, आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक करिएगा। तो बने रहिएगा नेक्स्ट लेक्चर तक। Thank you very much for watching this video.